दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे एन पी के उन्नीस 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 के बारे में। इसकी परफेक्ट डोज क्या होती है, फसलों में कौन सी अवस्था में यूज़ कर सकते हैं और कौन सी अवस्था में यूज़ नहीं करना है, स्प्रे में परफेक्ट डोज क्या होनी चाहिए और कौन कौन सी फसल में आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, जानने के लिए वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप पाटीदार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Dhar wale kisan। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो साथी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिए घंटे के बटन को भी दबा दें। इससे समय समय पर हमारे लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचते रहेंगे। एन पी के उन्नीस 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 यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। साथियों, इसमें तीनों ही बराबर मात्रा में आते हैं। इसकी बात कर लेते हैं। साथियों, आप इसे किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, सभी के अच्छे रिजल्ट हैं। फसलों में इसके फ़ायदे की बात करें तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम तीनों का फसलों में शानदार रिजल्ट देखने को मिलता है। नाइट्रोजन से फसल हरी भरी रहती है, वेजिटेटिव ग्रोथ शानदार होती है। शुरुआती स्टेज में ज़्यादा ब्रांचिंग, ज़्यादा शाखाएँ निकले, यानी कि फसल की बढ़वार और अच्छी ग्रोथ हो, उसके लिए साथियों नाइट्रोजन काम आता है। नाइट्रोजन की उपस्थिति में फसलें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन बनाते हैं, क्लोरोफिल की मात्रा को बढ़ाता है और ज़्यादा शाखाएँ, ज़्यादा ब्रांच, ज़्यादा वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए नाइट्रोजन का यूज़ किया जाता है। फास्फोरस के बेनिफिट की बात करें तो जड़ों का विकास सबसे महत्वपूर्ण होता है। जड़ों का जितना अच्छा विकास होगा, फसलें उतना ही अधिक पोषक तत्वों को ग्रहण कर सकेगी। फास्फोरस से जड़ों का अच्छा विकास होता है, तना मजबूत होता है, फल फूल अधिक मात्रा में लाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। पोटेशियम की बात करें तो रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि करता है। फसलों में किसी भी प्रकार की डिजीज़ वगैरह आती है तो उसमें प्रति प्रतिरोधी क्षमता बढ़ाता है। फलों की साइज़ अच्छी बनती है, फलियों वाली फसल में फलियां साइज़ अच्छी होती है, दाना वजनदार एवं चमकदार होता है। अब बात कर लेते हैं फसल में इसका यूज़ कब करना चाहिए। तो एन पी के उन्नीस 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 को आप फसल की शुरुआती स्टेज में यूज़ करें। जैसे ही फ्लावर आने लगे फसल में इसका यूज़ नहीं करना है, यानी कि फसल की फ्लावरिंग से पहले ही आप इसका यूज़ करें, बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अगर आप सब्जी वर्गीय फसल में इसका यूज़ करते हैं तो स्टार्टिंग स्टेज में फसल की ग्रोथ अच्छी होनी चाहिए, जड़ों का विकास और ज़्यादा शाखाओं के लिए इसका यूज़ करें। इसे हम सभी प्रकार की फसलों में यूज़ कर सकते हैं। सब्जी वर्गीय, कंद वर्गीय, रबी खरीफ की तरह सभी तरह की फसलों में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। साथियों, अब बात कर लेते हैं एन पी के उन्नीस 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 का परफेक्ट डोज क्या होना चाहिए। तो फसल की स्टार्टिंग स्टेज में जब आप यूज़ कर रहे हैं और सब्जी वर्गीय फसल में इसका यूज़ कर रहे हैं तो इसे ड्रिप से एक से दो किलो प्रति एकड़ में इसका यूज़ करें। स्प्रे में भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। स्प्रे में हमें फसल 20 से 25 दिन की अवस्था में होने पर ही इसका स्प्रे करना है। छोटी फसल में इसका स्प्रे नहीं करना है।
साथियों, उन्नीस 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 का स्प्रे में अगर हम डोज की बात करते हैं तो 20 लीटर पानी में हमें 80 से 100 ग्राम उपयोग करना है। ज़्यादा मात्रा में इसका उपयोग नहीं करना है, इसके साइड इफ़ेक्ट हमें फसलों पर देखने को मिल सकते हैं। सावधानी की बात करें तो इसमें विशेष सावधानी दोस्तों, इसे किसी भी फसल में फ्लावरिंग स्टेज पर यूज़ नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों वेजिटेटिव ग्रोथ अधिक होने से फ्लावर ड्रॉप हो जाते हैं। अब साथियों, कॉम्बिनेशन की अगर हम बात करें तो कॉम्बिनेशन इसका सल्फेट युक्त और नाइट्रेट युक्त किसी भी फर्टिलाइज़र के साथ यूज़ नहीं करना है, बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। साथियों, इसके शानदार रिजल्ट के लिए हमें इसका सिंगल यूज़ ही करना है। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।